Everyone, welcome to my channel. दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस, पौष्टिक और शक्तिवर्धक laddu. इन्हें बनाना बहुत आसान है और जो सबसे अच्छी बात है, हमने इसमें ना तो घी का इस्तेमाल किया है और ना ही चीनी का। तो ऐसे में क्या है कि laddu की जो उपयोगिता है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। ये laddu इसमें काफ़ी रिच न्यूट्रिएंट्स पड़े हुए हैं। आपके किचन में मिलने वाले बहुत ही बेसिक चीज़ों की हेल्प से हम गेहूं के आटे से बनाने वाले हैं ये बहुत ही यूजफुल और शक्तिवर्धक laddu. तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले इसका बेसिक इंग्रेडिएंट रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है दो बड़े चम्मच सफ़ेद तिल और साथ ही साथ दो बड़े चम्मच मेथी। यहाँ पे यहाँ पे आपको मेथी दाने का इस्तेमाल करना है। और इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ करीब एक इंच सौंठ का टुकड़ा। आप चाहें तो सौंठ के पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। एक बड़ा चम्मच पोस्ता दाना या फिर पॉपी सीड्स या खसखस। और इसके बाद मैं ले रही हूँ करीब सात आठ बादाम। इन सारी चीजों को आप अच्छी तरीके से रोस्ट कर लें। दोस्तों, यदि आप laddu में कड़वाहट नहीं चाहते हैं तो मेथी की मात्रा आधी कर दें, लेकिन मेथी का इस्तेमाल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये डायबिटीज़ के जो लोग होते हैं, जिनको डायबिटीज़ होती है, उनके लिए काफ़ी यूज़फुल होता है। और बादाम तो वैसे भी काफ़ी गुणों से भरपूर है। सौंठ आपको सर्दियों में गर्म रखने में आपकी हेल्प करता है। और साथ ही साथ इसमें हम इस्तेमाल कर रहे हैं पोस्ता दाना और तिल का। ये दोनों अपने आप में ही काफ़ी न्यूट्रिशियस होते हैं। तो हमारा जो मसाला है वो रेडी हो गया है। मसाले को एक मिक्सी के जार में खाली कर लेते हैं और इसके बाद इसको ठंडा होने के बाद हमें इसका एक पाउडर बना लेना है। ध्यान रखें, पाउडर को बहुत ज़्यादा बारीक ना करें, आप इसका एक कोर्स पाउडर ही रेडी करें। उसके बाद एक बार फिर से आपको एक पैन लेना है और पैन में बिना घी वगैरह ऐड किए आपको लेना है एक कप गेहूं का आटा। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक कप गेहूं का आटा। वही जो आटा घर में अवेलेबल होता है आसानी से, बस वही गेहूं का आटा हमें लेना है। और उसके बाद आप एक स्पैचुला की हेल्प से लगातार इसे मीडियम फ्लेम पे चलाते रहें। ध्यान रखें, आटा बिल्कुल भी बॉटम में ना लगे, क्योंकि जरा सा भी आटा काला होगा तो हमारे लड्डुओं का जो स्वाद है वो खराब हो जाएगा। तो स्पैचुला की हेल्प से जो गेहूं का आटा है उसे लगातार चलाते हुए आप इसे एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक इसे भून लें। तो हमारा गेहूं का जो आटा है वो एकदम से भून के रेडी हो गया है। तो आप इसे किसी परात वगैरह में खाली कर लें। ये देखिए, एकदम गोल्डन ब्राउन सा हो गया है गेहूं का आटा। एक परात में खाली कर लें और चलिए आगे की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक कटोरी, वो जो घी निकालने के बाद मावा बचता है ना, बस वही मावा लेना है आपको। और आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और इस मावे को आप मिक्सी के जार में करीब दो तीन मिनट चला लें, जिससे कि इसके जो लम्स हैं वो टूट जाएं। दोस्तों, आप यदि आपके पास ये अवेलेबल है तो आप इसे ऐड करें, अदरवाइज आप इसे स्किप भी कर सकते हैं।
तो आप इसे मिक्सी के जार में करीब दो तीन मिनट तक चला लें और उसके बाद एक बार फिर से आप पैन लें और पैन में आप डालें, ये देखिए जो हमने मावा रेडी किया था ना पीस के, बस उसे थोड़ा सा आप गर्म कर लें जिससे कि उसका जो घी है वो पिघल जाए। हमें एक्स्ट्रा कोई भी घी वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। इसे ऐड करने से क्या होगा कि आपके laddu में एक बहुत ही अच्छा सा स्वाद आएगा, साथ ही साथ इसमें जो थोड़ी बहुत देसी घी है वो आपके बाइंडिंग के काम आ जाएगी। तो ये हुई ना आम के आम गुठलियों के दाम। तो दोस्तों बहुत ही टेस्टी laddu हम बनाने वाले हैं। यदि आपको खानदानी भी हड्डियों का दर्द है तो भी वो दूर हो जाएगा और ये laddu की रेसिपी आपको किसी ने नहीं बताई होगी। तो यदि आपको मेरी रेसिपीज ट्राई करने के बाद पसंद आती हैं तो मेक श्योर करें कि आप मेरे चैनल के नीचे लाइक का बटन ज़रूर दबाएँ और मुझे कमेंट करके भी बताएँ कि ये laddu आपने बनाए या नहीं बनाए और बनाए तो आपको कैसे लगे। तो यहाँ पे हमने जो गेहूं का आटा भून के रखा है उसमें आप ये भुना हुआ मावा ऐड कर लें। ध्यान रखें कि सारी चीज़ें हमें हल्की हल्की सी गर्म ही रखनी है, एकदम ठंडे होने तक नहीं वेट करना है। और उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है करीब चार कद्दूकस किए हुए गुड़। आप चाहें तो गुड़ को पीस भी सकते हैं या यदि आपके पास जैगरी पाउडर है आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चार मीडियम साइज के गुड़ के गुड़ लिए थे मैंने, उन्हें कद्दूकस कर लिया था और उसमें मैंने मिलाया है करीब चार बड़े चम्मच पानी। ध्यान रखें पानी की मात्रा जो है काफ़ी कंट्रोल करके ही रखनी है, सिर्फ इतना रखना है कि गुड़ सफिशिएंटली मेल्ट हो जाए, बस उससे ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं है। तो मीडियम फ्लेम पे इसे लगातार ऐसे चलाते रहें जिससे कि जो लम्स हैं वो मेल्ट हो जाएं। और आप देख सकते हैं बस एक तार की चाशनी जैसे ही रेडी होगी हमें इसमें ऐड कर देना है। और गुड़ की चाशनी ऐड करने से पहले हमने जो तिल मेथी वगैरह वाला मसाला बनाया था उस मसाले को आप इसमें ऐड कर दें। हाथों की हेल्प से सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। ये देखिए ऐसा करने से सारी चीज़ें अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगी, हर एक laddu में पौष्टिकता बराबर की होगी। तो हमारा जो गुड़ वाला शीरा था वो रेडी हो गया है और इसमें थोड़ा-थोड़ा करके आप आटे वाले मिक्सचर में मिलाएं और उसके बाद एक स्पैचुला की हेल्प से इसे मिलाएं। ध्यान रखें ये काफ़ी गर्म है और इसे बर्न भी बहुत तेज़ी से हो जाता है, तो ध्यान रखें इसे इस्तेमाल करते समय काफ़ी कॉन्शियस रहें। स्पैचुला की हेल्प से जो आटा है उसे मिक्स करते रहें। ये देखिए आप देखेंगे कि ये बाइंडिंग होनी शुरू हो गई है और थोड़ा-थोड़ा करके जो हमारा गुड़ वाला सिरप है उसे मिलाते रहें। ये देखिए बाइंडिंग होनी शुरू हो गई है। इसे आपको हल्के गर्म में ही बाइंड करना होता है। थोड़ा सा हम गुड़ इसमें और मिलाएंगे जिससे कि मिठास बैलेंस हो जाए।
तो बस सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से स्पैचुला की हेल्प से मिक्स कर लें। ऐसे लगातार स्पैचुला की हेल्प से ऐसे प्रेस कर करके मिक्स करें, जिससे कि हर एक साइड में जो हमारी गुड़ है वो अच्छी तरीके से कोट हो जाए, मसाले अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। तो दोस्तों, आपने देखा कि कितनी आसान तरीके से घर के बहुत ही बेसिक इंग्रेडिएंट से बिना मार्केट से कुछ भी लाए हुए, बिना घी चीनी का इस्तेमाल किए हुए हमारे कितने पौष्टिक laddu एकदम बनके तैयार हो गए हैं। तो ऐसे हाथों की हेल्प से हाथों को थोड़ा सा ग्रीस कर ले और ऐसे ऐसे laddu आप बना सकते हैं। दोस्तों, इन लड्डुओं को जितना बनाना आसान है, ये काफ़ी पौष्टिक है और आप इन्हें करीब दो महीने तक आराम से स्टोर करके खा सकते हैं। तो ये देखिए, हो गए ना गेहूँ के आटे से बने हुए हमारे पौष्टिक laddu एकदम रेडी। एक laddu का सेवन आप रोजाना पूरी सर्दियों भर करें। दोस्तों, ये आपके शरीर को गर्म रखने में आपकी हेल्प करता है। साथ ही साथ इसमें है मेथी, जो कि आपके ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करता है। चीनी का हमने इस्तेमाल नहीं किया है। गुड़ आपके शरीर को गर्म रखने में हेल्प करता है। साथ ही साथ है इसमें तिल और बादाम। ये तो वैसे भी अच्छे कोलेस्ट्रॉल की खूबियों से भरपूर है, आप देख सकते हैं। ये laddu कितने सॉफ्ट हैं, इतने अच्छे हैं, इतने टेस्टी हैं कि इनके सामने आप बाजार की मिठाई खाना भी भूल जाएँगे। तो गाइस, आशा करती हूँ कि वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और यूजफुल लगे तो मेरी रेसिपी को ज़रूर बनाएं, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।